नंबर 7, असहयोग आंदोलन 1920 से 22 ईस्वी। जनता उम्मीद लगाए बैठी थी कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद अंग्रेजी हुकूमत कुछ करेगी, लेकिन रौलेट एक्ट तथा जलियांवाला बाग हत्याकांड ने उसकी सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। हिंदुस्तानी समझ गए कि ब्रिटिश हुकूमत सिवाय दमन के और कुछ न करेगी। प्रतिक्रिया स्वरूप असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ। असहयोग आंदोलन गांधी जी के नेतृत्व में किया गया। पहला देशव्यापी जन आंदोलन था जो कि तीन प्रमुख मांगों खिलाफत, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरुद्ध न्याय न मिलना तथा स्वराज की प्राप्ति के लिए था। सितंबर 1920 ईस्वी में असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम पर विचार करने के लिए कलकत्ता में कांग्रेस महासमिति का अधिवेशन आयोजित किया गया, जिसमें गांधी जी ने असहयोग प्रस्ताव पेश करते हुए कहा, अंग्रेजी सरकार शैतान है जिसके साथ सहयोग करना संभव नहीं है। अंग्रेज सरकार को अपनी भूलों पर कोई दुख नहीं है, अतः हम कैसे स्वीकार कर सकते हैं कि नवीन व्यवस्थापिकाएं हमारे स्वराज का मार्ग प्रशस्त करेंगी। स्वराज की प्राप्ति के लिए हमारे द्वारा प्रगतिशील अहिंसात्मक असहयोग की नीति अपनाई जानी चाहिए। गांधी जी के इस प्रस्ताव का विरोध कई बड़े नेताओं ने किया। विरोध करते हुए एनी बेसेंट ने कहा, यह प्रस्ताव भारतीय स्वतंत्रता को सबसे बड़ा धक्का है। यह एक मूर्खतापूर्ण विरोध तथा समाज और सभ्य जीवन के विरुद्ध संघर्ष की घोषणा है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी, मदन मोहन मालवीय, देशबंधु चितरंजन दास, विपिन चंद्र पाल, मोहम्मद अली जिन्ना, शंकरन नायर तथा सर नारायण चंद्रावरकर ने प्रारंभ में इस प्रस्ताव का विरोध किया, लेकिन अली बंधुओं तथा मोतीलाल नेहरू के समर्थन से प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया। यहीं से गांधी युग की शुरुआत हुई। असहयोग प्रस्ताव से संबंधित प्रमुख बातें इस प्रकार हैं। नंबर 1, उपाधियों एवं प्रशस्ति पत्रों को लौटाना। नंबर 2, सरकार द्वारा आयोजित सरकारी तथा अर्ध सरकारी उत्सवों का बहिष्कार किया जाए एवं स्थानीय संस्थाओं की सरकारी सदस्यता से इस्तीफा दिया जाए। नंबर 3, सरकारी स्कूलों एवं कॉलेजों का बहिष्कार किया जाए, वकीलों द्वारा न्यायालयों का बहिष्कार किया जाए तथा आपसी विवाद पंचायती अदालतों द्वारा निपटाया जाए। नंबर 4, सरकारी पदों से इस्तीफा दिया जाए। नंबर 5, विदेशी सामानों का पूर्णतः बहिष्कार किया जाए। दिसंबर 1920 ईस्वी में नागपुर में आयोजित कांग्रेस अधिवेशन में असहयोग प्रस्ताव से संबंधित लाला लाजपत राय एवं चितरंजन दास ने अपना विरोध वापस ले लिया। यहां तक कि सबसे ज्यादा विरोध करने वाले CR दास ने ही असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव रखा। गांधी जी ने नागपुर में कांग्रेस के पुराने लक्ष्य अंग्रेजी साम्राज्य के अंतर्गत स्वशासन के स्थान पर स्वराज्य का नया लक्ष्य घोषित किया गया।
इसी क्रम में इन्होंने यह भी कहा कि यदि आवश्यक हुआ तो स्वराज्य के लक्ष्य को अंग्रेजी साम्राज्य के बाहर भी प्राप्त किया जा सकता है। Annie Besant, Mohammad Ali Jinnah, Bipin Chandra Pal, GS Khaparde जैसे नेताओं ने गांधी जी के प्रस्ताव से असंतुष्ट होकर कांग्रेस को त्याग दिया। असहयोग आंदोलन के दो प्रमुख पक्ष रचनात्मक तथा नकारात्मक थे। नागपुर अधिवेशन का ऐतिहासिक महत्व। यहां पर वैधानिक साधनों के अंतर्गत स्वराज प्राप्ति के लक्ष्य को त्याग कर सरकार का सक्रिय असहयोग आंदोलन की सफलता के लिए गांधी जी ने कुछ रचनात्मक कार्यों को अपनाया, जिसमें मद बहिष्कार, छुआछूत से परहेज, स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग, हाथ से बुने खादी कपड़ों का प्रयोग आदि शामिल थे। असहयोग आंदोलन शुरू करने से पहले गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रथम विश्व युद्ध में सहयोग के बदले में अंग्रेजों द्वारा दी गई कैसर ए हिंद की उपाधि वापस कर दी, जिसका अनुसरण करते हुए कई अन्य लोगों ने भी अपनी पदवियों एवं उपाधियों को त्याग दिया। इसी क्रम में जमनालाल बजाज ने अपनी राय बहादुर की उपाधि वापस कर दी तथा वकीलों ने बहुत बड़े पैमाने पर अदालतों का बहिष्कार तो नहीं किया, लेकिन देश के जाने माने वकीलों, जिनमें बंगाल के देशबंधु चितरंजन दास, उत्तर प्रदेश के मोतीलाल नेहरू एवं जवाहरलाल नेहरू, गुजरात के विट्ठल भाई पटेल एवं वल्लभ भाई पटेल, बिहार के राजेंद्र प्रसाद, मद्रास के चक्रवर्ती राजगोपालाचारी एवं दिल्ली की अरुणा आसफ अली सम्मिलित थीं। विद्यार्थियों के अध्ययन के लिए अनेक शिक्षण संस्थाएं जैसे काशी विद्यापीठ एवं अलीगढ़ मुस्लिम विद्यालय की स्थापना हुई। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 ईस्वी को आरंभ किया। 1920 में ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के अधिवेशन में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू होने के एक वर्ष के भीतर स्वराज दिलाने का वादा किया। असहयोग आंदोलन में कई मुस्लिम नेताओं ने उनका साथ दिया। इन प्रमुख नेताओं में अबुल कलाम आजाद, मोहम्मद अली, शौकत अली, डॉक्टर अंसारी आदि सम्मिलित थे। असहयोग आंदोलन चलाने के लिए 31 मार्च 1921 ईस्वी को विजयवाड़ा में तिलक स्वराज फंड की स्थापना की गई। 6 महीने के अंदर ही इसमें 1 करोड़ रुपए एकत्रित हो गए। 1919 ईस्वी के सुधार अधिनियम के उद्घाटन के लिए ड्यूक ऑफ कॉमन्स के भारत आने पर विरोध एवं बहिष्कार किया गया, जिसके क्रम में 4 मार्च 1921 ईस्वी को ननकाना के गुरुद्वारे में, जहां पर शांतिपूर्ण ढंग से सभा का संचालन किया जा रहा था, उसी समय सैनिकों द्वारा गोली चलाए जाने के कारण करीब 70 लोग मारे गए। 1921 ईस्वी में लॉर्ड रीडिंग को भारत का वायसराय बनाए जाने पर दमन चक्र और बढ़ गया। आंदोलन के अनेक प्रमुख नेता जैसे मोतीलाल नेहरू, मोहम्मद अली, चितरंजन दास, लाला लाजपत राय, मौलाना अबुल कलाम आजाद, राजगोपालाचारी, राजेंद्र प्रसाद आदि नेता गिरफ्तार हुए।
नवंबर 1921 ईस्वी में प्रिंस ऑफ वेल्स के भारत आगमन पर उनका स्वागत काले झंडे दिखाकर किया गया। जिस दिन वे बंबई आए उस दिन पूरे भारत में हड़ताल की गई थी। विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई। गांधी ने अली बंधुओं की रिहाई न किए जाने के कारण प्रिंस ऑफ वेल्स के भारत आगमन का बहिष्कार किया, जिससे क्रुद्ध होकर ब्रिटिश सरकार ने वायसराय लॉर्ड रीडिंग को आदेश दिया कि वह कठोर दमन की नीति का सहारा ले। परिणाम स्वरूप स्थान स्थान पर लाठीचार्ज, मारपीट, गोलीकांड सामान्य बात हो गई और करीब 60,000 लोगों को इस अवधि में बंदी बनाया गया। बैठकों एवं सभाओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया। अखबारों की आवाज बंद कर दी गई। यह आंदोलन भी अब जनता में गहरी जड़ें जमा चुका था। संयुक्त प्रांत तथा बंगाल के हजारों किसानों ने असहयोग के आह्वान का पालन किया। इसी क्रम में पंजाब के गुरुद्वारों पर भ्रष्ट महंतों का कब्जा समाप्त करने के लिए सिख अकाली आंदोलन नामक एक अहिंसक आंदोलन चला रहे थे। असम के चाय बागानों के मजदूरों ने हड़ताल की। मिदनापुर के किसानों ने यूनियन बोर्ड को कर देने से इंकार कर दिया। इसी क्रम में उत्तरी केरल के मालाबार क्षेत्र में मोपला कहे जाने वाले मुस्लिम किसानों ने एक शक्तिशाली जमींदार विरोधी आंदोलन शुरू कर रखा था, जिसको गांधी जी ने अपना समर्थन दिया। इसी क्रम में पश्चिमी भारत, बंगाल तथा उत्तरी भारत में असहयोग आंदोलन को अभूतपूर्व सफलता मिली। लगभग 90,000 विद्यार्थियों ने सरकारी स्कूलों और कॉलेजों को छोड़ दिया तथा राष्ट्रीय स्कूलों में प्रवेश लिया। इसी दौरान सुभाष चंद्र बोस को नेशनल कॉलेज कलकत्ता का प्रधानाचार्य चुना गया। असहयोग आंदोलन के समय शिक्षा का बहिष्कार पश्चिमी बंगाल में सर्वाधिक सफल रहा, जबकि मद्रास में असफल रहा। असहयोग आंदोलन ने तमाम स्थानीय आंदोलनों को जन्म दिया और जो आंदोलन पहले से चल रहे थे उन्हें बल दिया। फिर भी अंग्रेजों के रवैये में कोई सुधार नहीं हुआ। 1 फरवरी 1922 ईस्वी को गांधी जी ने घोषणा की कि अगर 7 दिनों के अंदर सरकार नागरिक स्वतंत्रता बहाल नहीं करती, राजनीतिक बंदी रिहा नहीं किए जाते और प्रेस पर सरकार का नियंत्रण समाप्त नहीं होता, तो वे करों की अदायगी समेत सामूहिक रूप से बारदोली में एक सविनय अवज्ञा आंदोलन छेड़ देंगे। लेकिन इसी समय चौरी चौरा कांड हो जाने के कारण गांधी जी को असहयोग आंदोलन वापस लेना पड़ा। 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन समाप्त हो गया। असहयोग आंदोलन के दौरान भारत का वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड एवं अंतिम कुछ महीने में लॉर्ड रीडिंग था। व्यापारी वर्ग ने भी असहयोग आंदोलन का समर्थन किया था, किंतु बड़े व्यवसायियों ने 1920 ईस्वी में असहयोग विरोधी संस्था की स्थापना की थी, जिसमें पुरुषोत्तम ठाकुर दास, जमुना दास, द्वारकादास इत्यादि शामिल थे।